तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस ज्योग्राफी के क्लास में और बहुत ही शानदार क्लास आज का होने वाला है। सबसे पहले बाबू सेशन को शेयर कर दीजिए। आप तो कहते हैं लेकिन करते हैं कितना, ठीक है, कितना आपको Gyapan Academy से और अपने मास्टर जी लोगों से प्यार है ये तो अभी दिख जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा बाबू प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए और क्वेश्चन को हम लोग शुरू करते हैं। आज का लेसन बहुत शानदार होने वाला है और ये आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, बिना देर किए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। यहाँ आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार का जल को एक संसाधन के रूप में वर्ग वर्ग सॉरी वर्णित करता है? आप बताइए कि जो जल एक संसाधन तो किस प्रकार का संसाधन है? चक्रीय कि जैविक? जल में जान होता है जी, ऐसा नहीं होता है। अनवीकरणीय भी नहीं है, यानी ये चक्रीय संसाधन है। चक्रीय संसाधन किसको कहते हैं? यहाँ देखिए, चक्रीय का मतलब एक चक्र में घूमे उसे चक्रीय संसाधन कहते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे सूर्य के प्रकाश पड़ता है यहाँ समुद्र में, तो समुद्र से वापस बन के उड़ करके बादल बनता है और बादल बन के कहीं जाके बरस के फिर वही पानी आ जाता है समुद्र में, फिर वैसे ही वापस बन के ये एक चक्र की तरह घूमता है, ठीक है। इसी को चक्रीय संसाधन कहते हैं। तो जल एक चक्रीय संसाधन है। समझ में आ गया होगा तो एक बार लाइक ठोक दीजिए। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी बहुत ही शानदार है। भारत विश्व का कितना प्रतिशत क्षेत्रफल है? मान लीजिए कि ये पूरा विश्व हो गया, ठीक, विश्व में एक छोटा सा कहीं यहाँ पे भारत है, तो पूरे विश्व में देखा जाए हंड्रेड परसेंट माने तो भारत कितना परसेंट जमीन को घेरा है? तो आप बताइए, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा टू पॉइंट फोर, ठीक है। हम दो हमारे दो, ट्रिक याद रखिएगा, हम दो हमारे दो, यानी कि हम कितना है दो, हमारे कितना है और दो, तो मिला के कितना हो जाएगा चार, यानी कि टू पॉइंट चार लिख लीजिएगा, हम दो हमारे दो, यानी कि भारत के यहाँ पे प्रतिशत है, ठीक है। अगर बात करें पॉपुलेशन का यहाँ पे, अब ये तो नहीं दिख रहा होगा आपका, लेकिन बात करें पूरे विश्व में भारत की आबादी यानी जनसंख्या कितना है, तो सत्रह पॉइंट तीन परसेंट या सत्रह पॉइंट कहीं सात भी लिखा है परसेंट आबादी है, और क्षेत्रफल है आपका कितना टू पॉइंट फोर, यानी हम दो हमारे दो, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ देखें, यहाँ पे वैसे लिख दिए भारत का क्षेत्रफल कितना है, पूरा भारत कितना दूर में फैला हुआ है, लंबाई गुणा चौड़ाई क्षेत्रफल निकालिएगा ना तो इतना उसका क्षेत्रफल आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे अगला क्वेश्चन है विश्व, यहाँ देखिए विश्व की लगभग प्रतिशत जनसंख्या भारत में रहती है। ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, विश्व के लगभग कितने प्रतिशत जनसंख्या भारत में रहती है, तो अभी बताया आपको सत्रह पॉइंट सात या सत्रह पॉइंट तीन, आपकी किताब में सोलह परसेंट दिया है, लेकिन बाबू ये आपका देखिए, आप थोड़ा सा डीपली देखिए, किसी किसी किताब में मिस्टेक दिया है, तो ये सत्रह पॉइंट सात परसेंट आबादी जनसंख्या रहता है। पूरे विश्व में भारत के लोगों को काउंटिंग किया गया तो पूरे विश्व को सौ परसेंट माने तो सत्रह परसेंट खाली कहाँ के हैं, भारत के ही लोग हैं, इतना जनसंख्या है, प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, ठीक है। यहाँ देखिए बात करें इस क्वेश्चन का, थोड़ा सा इसमें कलर चेंज करने दीजिए। पृथ्वी पर अलवणीय जल की मात्रा कितनी प्रतिशत है? तो तीन प्रतिशत है। अब कहिएगा सर ये अलवणीय जल क्या है? तो पूरे पृथ्वी पर, यहाँ समझिएगा, अगर हम बात करें पूरे पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत जल है, ठीक है, और लगभग यहाँ पे जो दिख रहा है इतना परसेंट भूमि है, लेकिन ध्यान दीजिएगा इसको गौर से थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक। यहाँ देखिए पूरा पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट तो पानी हो गया, और देखिए लैंड मात्र चार प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है? चार प्रतिशत है, याद रखिएगा। लेकिन इस पानी में पीने योग्य पानी कितना है? तो तीन प्रतिशत है। पीने योग्य पानी कितना है? तीन प्रतिशत। जमीन, इसी जमीन में ये पूरा विश्व के जितने भी कंट्री हैं इसी जमीन में है, इसमें ही हम लोग हैं, थोड़ा सा कहीं हिस्सा लिए होंगे, ठीक है, लेकिन पानी सबसे ज़्यादा है। तो हमको पूछा गया है कि पीने योग्य यानी अलवणीय जल कितना है, तो तीन प्रतिशत है, ठीक है, इकहत्तर प्रतिशत में से टोटल, एक मिनट, हाँ टोटल आपको कितना हो जाएगा? टोटल तीन परसेंट है अलवणीय। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे गंगा, ब्रह्मपुत्र और बराक ये नदी है। नदियाँ भारत के कितने हिस्से पर, माने हिस्से पर अपना जगह है कि ये पाई जाती है, ये भी हो जाएगा। तो पूरे अगर बात करें भारत में, यह थोड़ा सा कहीं भारत अगर मैप बना ले तो उसमें एक तिहाई हिस्सा ये तीनों नदियाँ अपना पानी प्रवाहित करती है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे लिख भी दिए हैं आपको कि ये तीनों नदियाँ मिला करके लगभग साठ परसेंट जल देती है भारत को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाँ यहाँ देखिए तो दक्षिण भारत की कुछ नदियां हैं। भारत का मैप बनाइएगा तो गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये तीनों जो नदियां हैं ये दक्षिण भारत में होती है। तो पूछ देगा आपसे क्वेश्चन, इनमें से कौन नदी दक्षिण भारत की है, तो कोई एक देखिएगा, ठीक है। कृष्ण भगवान कंवारे नहीं थे, लेकिन कंवारी माने यहाँ पे आ रहा है, गोपियाँ कंवारी थी, कृष्ण भगवान कंवारी और गोदावरी, ये याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारत की अर्थव्यवस्था, माने पूरा का पूरा भारत के लोग लगभग किस पर डिपेंड है, तो भारत में सबसे ज़्यादा कृषि होता है, तो कृषि को प्राथमिक क्षेत्र कहते हैं, उद्योग को द्वितीय क्षेत्र और सेवा यानी नौकरी वाले को तृतीय क्षेत्र। तो हम लोग सबसे ज़्यादा खेती पर डिपेंड है, कृषि प्रधान देश है भारत, ठीक है। यहाँ देखिए तो बाप रे कितना जल प्रदूषण हुआ है। जल प्रदूषण यानी जल अधिनियम कब लागू हुआ है? उन्नीस सौ चौहत्तर में लागू हुआ। क्यों? जल इतना प्रदूषित हो रहा था, यहाँ आपको दिख भी रहा होगा कि कितना अच्छा से तरीका से यहाँ पानी इधर पूरा का पूरा कचरा बह रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या हो जाएगा, चौहत्तर प्रतिशत जल हो जाएगा जो प्रदूषित था। सॉरी चौहत्तर प्रतिशत बोल रहे हैं, उन्नीस सौ चौहत्तर में ये नियम लगा था जल को बचाने के लिए। और थोड़ा सा एक और चीज़ आपको बता दें यहाँ पे, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण को बचाने के लिए नियम लगाया गया उन्नीस सौ छियासी में। याद रखिएगा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लगा, एक ये से छः दो आठ नौ और एक, उन्नीस सौ छियासी में ये लगा था, ठीक है। वन को बचाने के लिए यहाँ वन और पर्यावरण और वन मंत्रालय उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया था। अब बात करते हैं कि जल उपकर अधिनियम कब लागू हुआ? 1977 में लागू हुआ था। याद रखिएगा उपकर अधिनियम 1977, यहाँ लिख भी दिए हैं कि यहाँ पे इसे जल प्रदूषण को कम करने के लिए लगाया गया था उपकर अधिनियम 1977। तो ये समझ में आ रहा हो तो एक बार लाइक को जरूर दबाइएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में घरों में जल संग्रह, माने पता है जब बारिश होता है तो बारिश में क्या होता है कि लोग जल को इकट्ठा करते हैं घर में, तो किस राज्य में ऐसा होता है कि छत के ऊपर लोग जल को इकट्ठा करते हैं ताकि काम आएगा? तो यहाँ तमिलनाडु इलाका में छत के ऊपर मतलब ही जल को इकट्ठा किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, नीरू मारू नीरू मीरू डैश राज्य में जल संभर प्रबंधक है। जल को बचाने के लिए नीरू मीरू ये जो संस्था है एक तरह से कह सकते हैं किस राज्य में है, तो यहाँ देखिएगा संस्था नहीं एक नारा भी समझ लो, ये आंध्र प्रदेश में है। नीरू मीरू आंध्र प्रदेश यानी आंध्र प्रदेश में है, याद रखिए। इसका मतलब होता है जल और आप, नीरू मीरू मतलब नीर मतलब पानी, मीरू मतलब मैं, यानी कि जल और आप हो जाएगा। ठीक है, जल संरक्षण मिशन के तहत ये 2000 में लगाया गया था, 1 मई 2000 को ये कार्यक्रम शुरू किया गया था। ठीक है, नीरू मीरू। अगला देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, थोड़ा सा जूम आउट करते हैं ताकि क्वेश्चन आपको दिखे। निम्नलिखित में से किस राज्य में अरवारी पानी संसद कार्यक्रम चलाया गया था? ठीक है, किस राज्य में? तो राजस्थान में चलाया गया था और इसी में अलग अलग प्रकार का पानी को इकट्ठा करने के लिए व्यवस्था की गई थी, जिसमें कि यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट है जोहड़। राजस्थान में देखिएगा आप लोग अगर मूवी देखे होंगे, एक कौन सा मूवी था, रणवीर सिंह का था, उसमें विलेन का रोल लिया है, उसी में पद्मावत मूवी, पद्मावत में देखिए जौहर कर लेती है तो वो कुंड टाइप का रहता है, बहुत बड़ा तालाब सरोवर टाइप का, उसमें पानी वगैरह इकट्ठा किया जाता है, उसी में वो जौहर कर लेती हैं। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है कि रोले रोलेगंज होगा, रोलेगंज रोलेगंज सिद्धि गांव किस राज्य में? तो ये महाराष्ट्र में है। क्योंकि आपको याद करने का ट्रिक आप बताइए, जितने भी अच्छे अच्छे हीरो हीरोइन होते हैं अच्छा रोल मिलता है ना, और रोल कहाँ मिलेगा? दिल्ली में नहीं, रोल करने वाले व्यक्ति महाराष्ट्र में रहते हैं, तो रोलेगंज यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, हाँ राजस्थान में पानी को इकट्ठा किया जाता है, लेकिन पानी को कैसे इकट्ठा किया जाता है? मान लीजिए कि ये घर हो गया, तो घर के ज़मीन के नीचे टैंक बना दिया जाता है। ठीक है, इसी में छत से आएगा ऐसे पानी और इसी में प्रवाहित होगा, जब जरूरत पड़ेगा तो इसमें से पानी निकाल लिया जाएगा। तो ज़मीन के नीचे वो जल का संचयन होता है, उसे टांका कहते हैं। क्या कहते हैं? टांका। याद रखिए, टाका मत बोलिएगा, नहीं तो बांग्लादेश का मुद्रा हो जाएगा, पैसा वो टाका बोलते हैं। प्रथम राष्ट्रीय जल नीति किस वर्ष अपनाई गई थी? 1972, 1986 या फिर उन्नीस सौ निन्यानवे सतासी। तो आपका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सतासी प्रथम जल नीति अपनाया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा इसमें जूम आउट करके इसका भी अर्थ बता दें। पहली बार नियम जल को बचाने के लिए सतासी में तो लगा दिया गया, लेकिन इसका संशोधन 2002 में किया गया। फिर जब थोड़ा सा और अच्छा लगा कि और जल को बचाना चाहिए तो बारह, दो हज़ार बारह में भी इसका संशोधन किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, घन किलोमीटर में अगर बात करें कि घन किलोमीटर में तो निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या भारत की कुल मतलब सॉरी भारत की कुल वार्षिक वर्षा दर्शाती है? नहीं समझे, सुनिए ध्यान से। यहाँ कह रहा है घन किलोमीटर यानी जब बारिश होता है, क्या होता है, जब बारिश की बूंदें पड़ती हैं तो उस वक्त यहाँ एक वर्ष में कितना घन किलोमीटर पानी यहाँ पे हो जाता है एक वर्ष में, वही वार्षिक वर्षा, एक वर्ष में कितना पानी होता है भाई, तो इसको नापना है घन किलोमीटर में, तो चार हज़ार घन किलोमीटर आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, निम्नलिखित दक्षिण भारतीय राज्यों में से किस राज्य में भौम जल, भौम जल आप लोग समझते हैं, ठीक है, वैसे बता रहे हैं भौम जल का प्रतिशत यानी कि भौम जल सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा निम्नलिखित में से भौम जल, ये हो जाएगा आपका तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक है, केरल है, तो ये आपका हो जाना चाहिए इसमें तमिलनाडु में भौम जल ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, यही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन, भाखड़ा नांगल परियोजना अवस्थित है। भाखड़ा नांगल, एमे का आ रहा है नागल, माने गल मतलब होता है गलना, लेकिन ये बोला है कि नहीं गलना है, नहीं तो बांध क्या हो जाएगा, लूज पड़ जाएगा। कोई भी चीज़ अगर गलेगा तो बांध लूज हो जाएगा कि नहीं, तो नांगल से सतलज याद रखिएगा, सतलुज या सतलज, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। गोदावरी बेसिन कहाँ है, तो आपको पता होना चाहिए, अभी ये बताए थे दक्षिण भारत में गोदावरी बेसिन पड़ता है, आप याद रखिएगा, ये आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। लैगून, लैगून और पश्च पश्च जल क्या है, पहले लैगून झील कहते किसको है, तो देखिए मान लीजिए कोई ऐसे हो गया, मतलब अपना भारत हो गया, और भारत के साइड में जितने भी किनारे वाला राज्य है इसमें जो झील है ऐसे अंदर राज्य तक प्रवेश कर जाता है, उसी को लैगून झील कहते हैं। मैप में आप देखिए, यहाँ देखिए, तो मान लीजिए कि यहाँ से ऐसे इंडिया का मैप बना होगा जिसमें यहाँ पे अंदर तक इस टाइप का झील बना है कि नहीं, इसी टाइप के पानी को लैगून झील कहते हैं, जो कि ये केरल में है। कहाँ पे है, केरल में है। नीचे वाला यहाँ पे ऐसे बना होगा तो यहाँ केरल पड़ेगा, ठीक है, करेला जैसा। नंबर बीस लास्ट क्वेश्चन इस लेसन का, ठीक है, सेशन को शेयर जरूर कर दीजिएगा और एक बार अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। निम्नलिखित नदियों में से कौन पूर्व की ओर बहने वाले, पूरब की ओर यानी इधर पूर्व है जी, पूर्व की ओर बहने वाली नदियों में से नहीं है, मतलब इधर नहीं बहनी चाहिए, ठीक है, इधर नहीं बहनी चाहिए, इधर बहनी चाहिए। तो यहाँ पे वैतरणी ये इधर ही बहती है, स्वर्ण रेखा झारखंड वाला इधर ही बहती है, कृष्णा इधर ही बहती है, तापी नदी ना, तापी और नर्मदा दो गो नदी है जो ये पश्चिम की ओर बहती है, तो ये आपका सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेशन आपको बहुत ही शानदार लगा होगा। लाइक करने को नहीं बोलेंगे, अगर अच्छा लगेगा तब खुद करेंगे, ठीक है। मिलेंगे अगले वीडियो में, फिर इसके बाद सब हिस्ट्री शुरू होने वाला है बाबू, एकदम कमर कस लीजिए, एग्जाम की तैयारी बहुत ही शानदार करना है, रिजल्ट बड़ी झक्कास लाना है, है ना। तो फिर सेशन को शेयर कीजिए, लाइक को ठोक दीजिए, डबल नहीं ठोकना है, डिसलाइक हो जाता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अगले लेसन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।